कनाडा से गुड न्यूज़ है स्पाउस वीज़ा वालों के लिए, यानी कि जो स्टूडेंट डिपेंडेंट वीज़ा है, स्पाउस वीज़ा पे जो जाना चाहते हैं उनके लिए गुड न्यूज़ है। वो क्या गुड न्यूज़ है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। हेलो एवरीवन, मैं kapilbhatia bells overseas से। bells overseas से आप अपना study visa process 62920 62920 पे कॉल करके स्टार्ट कर सकते हैं। आज मैं गुड न्यूज़ देने जा रहा हूं जो स्पेशली स्पाउस वीज़ा पे जाना चाहते हैं कनाडा में, स्टूडेंट डिपेंडेंट वीज़ा पे, यानी कि अगर स्टूडेंट चले गए उसके बाद जो डिपेंडेंट जाता है तो उसके लिए कनाडा गवर्नमेंट ने, कनाडा हाई कमीशन ने, कनाडा इमिग्रेशन ने, आईआरसीसी ने बहुत बढ़िया अपडेट दी है। वो अपडेट ये है कि आप अब किसी भी अगर आपके वहाँ पर स्पाउस अगर जाना चाहते हैं तो जो मेन एप्लीकेंट है वो वर्क परमिट पे आ जाता है। आपको पता कि स्टडी के बाद वो वर्क परमिट पे आता है, तो वो वर्क परमिट पे आने के बाद किसी भी नॉक में अगर वो जॉब कर रहे हैं तो वहाँ बुला सकते हैं। पहले क्या था, आप इसको ध्यान से समझिएगा। पहले था नॉक ओ ए बी सी डी, तो सिर्फ नॉक ओ ए बी वाले जो जॉब कर रहे थे, वर्क परमिट पे थे, वही सिर्फ अपने स्पाउस को बुला सकते थे। नॉक सी और डी वालों को अलाउड नहीं था। अब उन्होंने ये नॉक सिस्टम भी चेंज कर दिया है। अब जो नॉक ओ था वो तो नॉक ज़ीरो ही है, और ए को वन बना दिया है, बी को टू बना दिया है, सी को थ्री बना दिया है, डी को फोर। तो अब ये जो अलग अलग स्ट्रीम्स में डाल दिया हुआ उन्होंने, zero one two three four, zero one two three four में ज़ीरो में जो सबसे टॉप रैंकिंग आती हैं जॉब्स वो वाली आएंगी, और वन में मैनेजेरियल, उसके बाद ऐसे कैटेगरी वाइज वो नीचे नीचे आती रहती हैं जॉब्स। तो अब सभी कैटेगरी को ये राइट है कि वो अपने स्पाउस को वर्क परमिट पे अगर आप वहाँ पर हैं, किसी भी जॉब में हैं, आप अपने स्पाउस को बुला सकते हैं। ये कनाडा इमिग्रेशन की तरफ से नई अपडेट आ चुकी है। पहले सिर्फ नॉक वन और ज़ीरो, वन और टू वालों को अलाउड था, अब थ्री और फोर वाले भी बुला सकते हैं। और दूसरी गुड न्यूज़ ये है कि कनाडा अब स्पाउस वीज़ा बहुत बढ़िया वीज़ा सक्सेस दी है इन्होंने। कनाडा ने पीछे ऑलमोस्ट सभी को ही उन्होंने वीज़ाज ग्रांट किए थे। अगर मैं बात करूँ तो 90% से अबव वीज़ा ग्रांट हुए हैं स्पाउस वीज़ा को लेके। और दूसरा उनका जो टाइम था, प्रोसेसिंग का टाइम था, वो भी कम कर दिया। पहले तो साल साल एक एक साल तक वेट करते रहे उनके स्पाउस, और अब वो जो टाइम है वो भी वन टू थ्री मंथ के अंदर अंदर ही वीज़ा मिल रहा है। तो बहुत सारे केसेस में हमने देखा कि एक सवा महीने डेढ़ महीने में भी बहुत सारे स्पाउस वीज़ा भी ग्रांट किए कनाडा ने। और जो उनके पास ओवरऑल बैकलॉग था 24 मिलियन का, वो भी अब कम होकर 22 लाख के करीब आ चुका है, यानी कि 22 लाख के करीब रह गया है, 24 से कम होके। तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइंस हैं। और अब जो स्पाउस वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही बढ़िया टाइम चल रहा है राइट now. उनको ज़्यादातर चांसेस है कि उनको वीज़ा जल्दी ही ग्रांट हो जाएगा। फिर भी अगर आपकी कोई भी क्वेरी है आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं या हमारे हेल्पलाइन नंबर 62920 62920 पे कॉल कर सकते हैं। Thanks for watching.